Welcome back viewers, आप देख रहे हैं देश का सबसे लोकप्रिय कार्यक्रम aar paar, और मेरे साथ पब्लिक है। और अब वक्त है गुजरात के Opinion Poll की, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक गेस हो गया, दूसरा गेस भी ले लेते हैं। दीपक झा, क्या लगता है आपको Opinion Poll में क्या होने वाला है?
देखिए, गुजरात में इस बार भाजपा साफ है, इनका दिन ब दिन जो ग्राफ है गिरता जा रहा है।
ठीक है, ग्राफ गिरता जा रहा है। पब्लिक से पूछ लेते हैं, एक सेकंड एक सेकंड, आपको क्या लगता है आलोक जी, पहले आप बताइए।
देखिए, मैं इनसे पूछना, गुजरात और गुजरात में क्लीन स्वीप होगा भारतीय जनता पार्टी।
नहीं नहीं, गुजरात में क्या लगता है आपको? भारतीय जनता पार्टी का आपको लगता है क्लीन स्वीप होगा, यानी congress को लगता है उनकी सरकार बनेगी, आपको लगता है उनकी सरकार बनेगी, आपको लगता है bjp की सरकार बनेगी, आपको यह लगता है। लेकिन व्यूअर, व्यूअर जनता क्या सोच रही है, जनता की ओपिनियन क्या आ रही है? gaurav bhatia, सुरेंद्र राजपूत, आ, आप देखना चाहते हैं, gaurav bhatia परेशान तो नहीं हो रहे आप?
रहे
मुस्कुरा रहे हैं। चलिए, क्या 27 साल बाद पलटी मारेगा गुजरात?
परेशान।
लेकिन Opinion Poll में क्या आता है आंकड़े आपको बताते हैं। सी वोटर का Opinion Poll कहता है कि बिल्कुल नहीं, गुजरात के अंदर नरेंद्र मोदी की वापसी होगी, यानी गुजरात के अंदर bjp की वापसी होगी, और यह अच्छी वापसी बताई जा रही है। मेरे आंकड़ों के मुताबिक, Opinion Poll के आंकड़ों के मुताबिक, सी वोटर के आंकड़ों के मुताबिक, पिछली बार bjp की 99 आई थी, इस बार 135 का आंकड़ा bjp क्रॉस कर सकती है, यानी ये पिछले 15 साल में सबसे बड़ी जीत दर्ज कर सकती है गुजरात में भारतीय जनता पार्टी। यह बड़ा अपडेट है। congress को बड़ा नुकसान हो रहा है पिछली बार की तुलना में। congress पिछली बार बड़ी टक्कर में आई थी, इसमें कोई दो राय नहीं है। गुजरात के चुनाव में पिछले 20 साल से फॉलो कर रहा हूं, congress का उससे मजबूत चुनाव शायद मैंने पिछले 20-25 साल में नहीं देखा, लेकिन इस बार congress को झटका लग रहा है 36-44, इसलिए शायद rahul gandhi अभी तक गुजरात का रुख नहीं कर रहे हैं। और आम आदमी पार्टी, सपने बड़े बड़े थे सर आपके, सपने बहुत बड़े थे आपके, लेकिन जनता ने मतलब हो सकता है आपको दो दे दे या शून्य दे दे, यानी अंडे की श्रेणी में आप आ सकते हैं। आ, ये है ये है पूरा गुजरात का Opinion Poll. लेकिन फर्स्ट रिएक्शन gaurav bhatia आपका बनता है इसके ऊपर। क्या आपको लगता है कि पिछले पंद्रह साल में जो जीत नहीं मिली वो इस बार आपको जीत मिल रही, ऐसा क्या कर दिया है आपने?
देखिए अमीश जी, सबसे पहले तो ये कहूंगा, प्रधानमंत्री जी जो है ना, आज गुजराती अस्मिता का पर्याय हैं। और अंगद का पांव होता है ना, एक बार रख दिया तो छोटा पाप बड़ा पाप दोनों लगे रहेंगे। अंगद का पांव जो है वो अडिग है, अटल है, और भारतीय जनता पार्टी पुनः सरकार बनाएगी। दूसरी बात, आपके प्रवक्ता तो आए नहीं, भाई साहब बैठे हैं, मुझे ऐसा दूसरी debate से पता है कि इनका जो दिल है वो धड़कता पापी आपके लिए है। तो मैं एक बात जरूर कह दूं इनके माध्यम से, इनके लिए नहीं। देखिए, किसी की मां के लिए आप अपशब्द कहेंगे ना तो भारत का कोई नागरिक हो और गुजराती हो, वो सहेगा नहीं। और मोदी जी की मां के लिए जो अपशब्द गोपाल इटालिया ने कहे हैं, मैं समझता हूं ऐसा जवाब देंगे। आप तो कह रहे जीरो, अरे अगर जीरो के नीचे होता तो जमीन में कब्र खोद देते गुजराती भाई बहन, आप देख लीजिएगा।